धान की फसल जब 60 से पैंसठ दिन के आसपास की हो जाती है तो भाई इस समय फिर ब्राउन प्लांट हॉपर मतलब तेले का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है। इसलिए इस समय तेले की रोकथाम के लिए एकदम पक्का इलाज करके चलना है, क्योंकि इस समय तक हमने अपनी फसलों में बहुत ज़्यादा खाद दवा में खर्चा कर चुके होते हैं। अगर इस समय तेले का अटैक हमारी फसलों में हो जाता है तो भाई फिर ये हमारी फसल का 70 परसेंट तक का नुकसान कर सकता है। मतलब जिन खेतों में ब्राउन प्लांट हॉपर का अटैक होता है तो वहाँ हॉपर पहले थोड़ी सी जगह में अटैक करता है, जैसे कि धान की पत्तियाँ पीली या फिर पेड़ सूखने हुए के लक्षण दिखाई देते हैं। मगर अगले दिन सेम खेत में जाके देखते हैं तो भाई हॉपर बहुत जगह में अटैक कर चुका होता है, बहुत जगह में फैल चुका होता है, पौधे पीले सूखे हुए दिखाई देते हैं। तो ये एक लक्षण होता है कि भाई हमारी फसलों में हॉपर का अटैक हो गया है। मतलब हॉपर ये एक ऐसा रस चूसक कीट है जो धान के तने के निचले हिस्से से रस चूसता है और धीरे धीरे हॉपर तो बहुत जगह में फैल चुका होता है, मगर शुरू में इसके लक्षण बहुत कम दिखाई देते हैं। सो अगर बालियां निकलने से पहले ब्राउन प्लांट हॉपर की रोकथाम नहीं करते हैं तो भाई ये हमारी फसल का काफ़ी ज़्यादा नुकसान कर सकता है। इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि भाई प्रिवेंटिव में जब धान की बालियां निकलने की अवस्था होती है या फिर एक से दो परसेंट बाली निकल जाए तो हॉपर लगने से पहले ही जो अच्छे सिस्टमिक टेक्निकल आते हैं, जैसे कि पाइमेट्रोजाइन हो गया या डिनोटिफ्रान हो गया या फिर ट्राइफ्लोमेजोप्रिम हो गया, इनमें से कोई भी एक दवा का अच्छे से हमें अपने खेतों में स्प्रे करवा देना है, क्योंकि इस समय तक जो मौसम होता है ये हॉपर के अनुकूल हो जाता है, तो फिर इस समय तक हॉपर के अटैक के लक्षण काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसलिए धान की बालियां निकलते समय एक स्प्रे BPH की जरूर करवा देनी है। बाकी बात करें इन सब की डोज के बारे में तो जो ये पाइमेट्रोजाइन है इसकी सही डोज हमें लेनी है 120 से 125 ग्राम प्रति एकड़ और डाइनोटिफ्रान की सही डोज हमें लेनी है 100 ग्राम प्रति एकड़। इसके अलावा जो ये ट्राइफ्लोमेजोप्रिम है इसकी डोज हमें लेनी है चौरानवे एम एल प्रति एकड़। तो भाई ये हो गया कि हमें इस समय एक स्प्रे प्रिवेंटिव में BPH की जरूर करवा के चलना है। मगर इसके अलावा हमें कुछ सावधानियां रखनी होती हैं, जैसे कि अगर हमारे खेतों में भूरे माहू का अटैक देखने को मिलता है तो सबसे पहला काम हमारा ये होना चाहिए कि हमें अपने खेतों में कोई भी फर्टिलाइज़र का प्रयोग नहीं करना होता है और हमें अपने खेतों में फिर पानी ऐसे लगाना होता है कि भाई पानी लगाते जाओ और फिर पानी सूख जाता है तो फिर उसके बाद फिर पानी लगा दो और पानी फिर सुखा दो। तो भाई इस तरीके से हमें दो काम करने होते हैं। अगर BPH का अटैक हो गया है तब जाके हमारे खेतों में BPH थोड़ा सा कंट्रोल में रहेगा। बाकी अगर आपके खेतों में शीथ ब्लाइट हो गया, नेक ब्लास्ट हो गया या फिर बीएलबी की दिक्कत हो गई, नॉट ब्लास्ट हो गया या फिर कॉलर ब्लास्ट हो गया, तो इन सब की रोकथाम कैसे करनी है तो इसके बारे में जानने के लिए आप ये वीडियो जरूर देखो। और इसके अलावा अगर आपके कोई सवाल हैं तो भाई आप कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद।